गुद मॉर्निंग क्लास फॉर्थ तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका साइन्स सो प्लीज ओपन यौर साइन्स बुक इसमें हमने जो पढ़ा है वो है हमारा लेसन नंबर वन लिविंग थिंग्स प्लांट एंड आनिमल्स इसमें हमारे कुछ कुछ रिमेनिंग है उनको रह गए हैं क्लास फॉर्थ है आपका सब्जेक्ट साइन्स डे 26 अप्रेल 2021 लेसन नंबर वन हम कर रहे हैं लिविंग थिंग्स प्लांट एंड इनिमल्स इसमें मैं आपको करवा रही हूं आज कुछ नंबर फाइव तो हमने यहाँ पर लिखना है जो अंडर वाटर प्लांट होते हैं जो पानी के अंदर रहते हैं वो हमारे लिए किस तरह से यूसफुल होते हैं वो किस तरह से लाब दायक होते हैं तो किस तरह से लाब दायक होते हैं तो हम लिखेंगे Underwater plants are useful because they help to keep the water clean तो वो underwater plants जो होते हैं वो इस तरह से useful होते हैं हमारे लिए कि वो क्या करते हैं Underwater रहकर वो जो पानी है उसको क्या करते हैं Clean करते हैं तो answer होगा Underwater plants are useful because they help to keep the water clean Question number 7 Name two animals which live only in cold reasons हमने उन animals के नाम लिखने हैं जो केवल ठंडी जगे पर पाए जाते हैं या रहते हैं तो answer होगा polar bear and yak तो ठंडी जगे पर पाए जाने वाले जो केवल ठंडी जगे पर रहते हैं वो है polar bear है और एक yak है आगे बढ़ते हैं अब question number 8 है हमारा Why do some animals change their color? जैसे हमने lesson में पढ़ा था कि animals कुछ जो animals होते हैं वो अपना color क्यों change करते हैं जैसे पेड में अगर एक green tree है और उस पे एक chameleon है जिसे हम बोलते हैं गिर्गिट तो वो अपना color change क्यों करता है? वो अपना color इसलिए change करता है ताकि जो उसके anime हैं जिससे उसको harm है जिससे उसको डर है अपने नुकसान का तो इस वज़े से वो अपना color green कर देता है ताकि उसको easily कोई recognize न कर पाए उसे कोई पहचान न पाए इसलिए वो भी green color का हो जाता है अगर वो किसी brown color के पेड़ पे है तो वो अपना color brown कर देता है ताकि कोई उसको easily पहचान न सके ठीक है तो answer देखते है Some animals change their color to protect themselves from their enemies by changing it to their surroundings तो क्या बोला जा रहा है Some animals change their color, कुछ animal अपना color change करते हैं to protect themselves, अपने आपको protect करने के लिए, अपने आपको बचाने के लिए from their enemies, जिनसे उनको डर है, खत्रा है by changing it to their surrounding, और वो color कौन सा कर देते हैं अपने ही आसपास जो उनका surrounding का color होता है उसी को वो adapt कर लेते हैं तो answer हो गया Some animals change their color to protect themselves from their enemies by changing it to their surroundings ठीक है Question number 9 है Name two arboreal and aerial animals हमने यहाँ पे नाम लिखने है दो arboreal animal के और दो aerial animals के तो पहले हम लिखेंगे arboreal animal तो arboreal जो पेड़ बे रहते है ठीक है तो हम लिखेंगे पहले monkey and then lizard aerial animals aerial animal होते हैं जो हवा में बहुत देर तक रह जाते हैं जैसे कि हमारा हो गया bat, चमगादर and crow उडने वाले पक्षी जो ज़्यादा देर तक हवा में उड सकते हैं तो aerial animals वो कहलाते हैं तो हम लिख देते हैं एक bat और एक crow तो यही है आज आपका काम इसे आपने करना अपनी science की copy में अच्छी सी handwriting में और जैसे आप लिखेंगे वैसे आप learn भी करेंगे ठीक है तो इसे कर लिजे अपनी copy में अच्छी राइटिंग में और इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे next exercise के साथ इसे आपक दोनी करेंगे यही है काम